kajol की फिल्म salaam venky सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। फिल्म बेस्ड है लास्ट हुरे नामक एक बुक पर। फिल्म में एक वेंकटेश नाम के लड़के की कहानी बताई गई है जो अपनी बीमारियों से तो जूझ ही रहा है, साथ साथ उसकी जिंदगी के ऊपर भी बताया गया है। फिल्म में इमोशंस इतने हैं कि जिस टोन में फिल्म पहले मिनट से शुरू होती है वही टोन पूरी फिल्म चलती है। kajol ने इस फिल्म में वेंकटेश की मां की भूमिका निभाई है और वेंकटेश बने हैं मर्दानी टू फेम vishaljethwa। दोनों ही एक्टर्स द्वारा फिल्म में मां बेटे के रिश्ते को बहुत ही अच्छे तरीके से दर्शाया गया है और साथ ही साथ फिल्म Emotional एंगल लेकर बहुत से सब्जेक्ट्स पर बात करती है। फिल्म का नरेशन ऐसा है जो किसी को भी रुला दे। फिल्म ऑर्गन डोनेशन के सब्जेक्ट पर भी बात करती है और हर एक फ्रेम ऐसे क्राफ्ट किया गया है जो Emotional टोन को लास्ट तक बनाए रखता है। फिल्म Emotional तो है ही, लेकिन साथ में एंटरटेनमेंट के फेज में थोड़ा पिछड़ जाती है। फिल्म की कहानी किसी भी मोड़ पर टोन नहीं छोड़ती और इस वजह से कई जगहों पर दर्शकों को समझने में मुश्किल होती है। इस फिल्म के साथ हुआ यूं कि इमोशंस डिपिक्ट करने के चक्कर में ऑडियंस के अंडरस्टैंडिंग फैक्टर को नजरअंदाज कर दिया गया। फिल्म अपने टोन से आखिर तक चलती रहती है, लेकिन फिल्म के प्रेजेंटेशन में ऑडियंस का कोप अप करना मुश्किल हो जाता है। फिल्म का फर्स्ट हाफ ऑडियंस को रोने के लिए तो तैयार करता है, लेकिन फिर भी सेकंड हाफ ज्यादा रुला देता है। इस समय फिल्म के कैरेक्टर्स इतने कॉम्प्लेक्स हो जाते हैं कि ऑडियंस के लिए समझना मुश्किल हो जाता है। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है एक्टर डायरेक्टर रेवती ने और राहुल बोस सपोर्टिंग में दिख रहे हैं और राहुल बोस सपोर्टिंग कैरेक्टर में दिखेंगे। साथ ही साथ आमिर खान का भी कैमियो अपीयरेंस होगा।